नमस्कार दोस्तों सिविल ग्यान में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि जो अपनी इस्टिरप्स वेरी होती है उसका हम लोग कटिंग लेंद कैसे निकालते हैं मतलब कटिंग लेंद के लिए मतलब यह है कि वहाँ पर हर एक रिंफोर्स मैं आपको गाइड कर दूँगा तो आप अपने आप निकालना चालू कर देंगे उसको प्रोब्लम हम लोगों के साथ में यही होती है कि हम लोग है न उस चीज को सोचना इस्टार्ट नहीं करते हैं तो अब किस तरीके से हम लोग निकालेंगा इसको देखते हैं तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे कुछ section बना लेते हैं जिससे हमको पता चलेगा कि हमको करना क्या है आखिरकार तो अब जैसे कि मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि माल लिजे कि यह कोई beam है है ना तो यह अपनी जो pier है उसका cantilever भी हो सकता है यह फिर अपने building की कोई beam भी हो सकती है है ना यह फिर उसके लावा कोई और structure में इसी चीज़ आ रही हो तो वो भी हो सकती है अब यहाँ पे इसका variation कैसे निकाले माल लिजे कि यह पूरा हिस्सा यहाँ पे state आगया वापस आगे में और वापस आगे इस तरीके से वापस टेड़ा जाके और उपर की तरब अपना cantilever जाने लग गया है ना अब इसमें कोई ring लगने वाली है माल लिजे यह main bar है यहाँ पे यह इस तरीके से अपना main bar हो गया इस तरीके से जाता है फिर एक main bar यह नीचे से हो गया जो इस तरीके से जाता है और in main bar के बीच में जो distribution bar जो अपना होता है ring होता है जो share bar होता है वो इस तरीके से होता है है ना इस तरीके से लगावा होता है जिसका shape इस तरीके से रहता है अगर हम लोग side में से देखें तो इस तरीके का shape रहता है है ना यह कुछ इस तरीके का तो माल लिजे कि इसके कुछ dimensions है माल लिजे कि अपना pier का जो width है मतलब अगर हम इसको side से देखें तो इसका width जो है वो 2 मिटर का है ठीक है और height यहाँ पे इस जगह पे कितनी है यहाँ पे है 700 mm की और यहाँ पे कितनी height है यह जो height है यह हम यही पे लिख देता हूँ यह है यहाँ पे 1200 mm की तो यहाँ पे 1200 mm की height हो गई और यहाँ पे 700 mm की height हो गई अब यहाँ पे हमको करना क्या है अब यहाँ पे इसका निकालना है हम लोग को length उससे पहले क्या करना पड़ेगा, उससे पहले हम लोगों को, यहां से इसका लेंद, वो मालनी जे 6 मिटर का अपना, यहां से लेकिया और यहां तक का लेंद है, और कवर दिया गया है 50 mm का, तो 50 mm हम लोग कवर ले लेते हैं, अब हम लोग क्या करेंगे, एक तो इसके नमबरा बार्स निकालेंगे, और सबसे पहली वाली रिंग, इसकी हाइट क्या रही है, और दूसरी वाली रिंग, इसकी हाइट क्या रही है, तो हम जब इसको निकालेंगे, तो हम लोग क्या निकालेंगे, इसकी हाइट क्या रही है तो उसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा उपर से 50 mm, नीचे से 50 mm माइनस, तो पेले वाली की निकल जाएगी वेसे देखा जाए, तो इधर में 50 mm नहीं आएगा, लेकिन अभी हम, for example चलिए एक काम करते हैं, उसको निकाली लेते हैं तो यह नीचे वाला कितना आएगा कवर जो हम लोग को माइनस करना है और जो उपर में कितना है, वो क्या आएगा है ना, वो निकाल लेते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले हमको एंगल फाइंड आउट करना पड़ेगा कि एंगल क्या रहा है, जब एक बार हम लोग एंगल निकाल लेंगे हैं, उसके बाद में हम लोग आगे की कल्कुलेशन कर सकते हैं, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, कि ब्रेकेट की तरह है तो हम लोग जो bracket का अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं bracket का हम लोगों ने किस तरीके से cutting length निकाल रखा है और एक especially मैं आपसे request करूँगा कि जो हम लोगों ने VUP का हांच निकाला है उसमें मैंने एक formula दिया हुआ है वो अगर आप निकालेंगे तो उसमें आपको ज़्यादा जल्दी समझ में आएगा ठीक है न आप जैसे कि यहाँ पर कितना है यहाँ पर cover 40 mm है तो 40 into 1 minus sin theta divided by cos theta ठीक है यह अपना formula यह मैंने आपको वहाँ पर बदाय हुआ है इससे आप लोग किसी भी angle का angle कोई भी हो जाए आपका आप लोग निकाल सकते है कि cutting यहाँ पर इसका gap यहाँ से इसका height कितना आएगा जब आप यह height निकाल लेंगे तो उतना ही minus कर लेंगे तो आपको समझ में आजाएंगा कि मुझे इतना अब यहाँ पर इसका size बनाना है ठीक है तो अब हम यह निकालना चलू करते हैं अब इसके लिए हमको angle चाहिए तो angle के लिए हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर base हमारा कितना होगा 6 meter का और यह height कितनी होगी यह 700 mm थी बारस थी मतलब यह 500 mm हो गया तो अब हम angle निकालेंगे तो कितना आता है यह आता है 14.036 है ना तो अब हम यहाँ पर अपने formula में put कर देंगे माली जे यहाँ 50 mm का cover है ना तो 50 mm के इसाप से हम लोग 1-sin 14.036 और divided by cos 14.036 अब कौन क्या केता है अब देखो आपको किसकी बात को मानना है किसकी बात को नहीं मानना है यह आपके उपर है लेकिन मैं फिर भी आपको prefer करूँगा है कि जो मैं यहाँ पर cutting length निकाल रहा हूँ वो आप लोग autocad में जाके एक बार जरूर चेक कर लिजएगा कि यह आती है या नहीं अगर आपको इस formula पर विश्वास नहीं है तो आप autocad में जाके एक बार चेक कर लिजए ठीक है तो उससे आपका विश्वास इस formula के परतिब बढ़ जाएगा अब इसका derivation भी हम लोग किसी वीडियो में हम लोग सीखेंगे किस तरीके से इसका यह पूरा जो मैंने किया है यहाँ पर किस तरीके से आएगा अब वो बात की बात है वो बात में हम लोग देखेंगे कि कितना आता है क्या है उस पर अभी हम लोग नहीं जाते हैं अब ही हम अपना बस काम फिनिश कर लेते हैं और उसके बार में हम लोग आगे बढ़ते हैं, हमारी रिंग की जो हम लोग cutting length निकालेंगे हैं उसकी calculation पर, चलिए तो अब इसको solve करने पर कितना आता है, तो इसको solve करने पर मेरा answer आता है 39 mm, है ना, approximate 39 mm आ रहा है मेरा answer, तो 39 mm करना ही है, है ना, तो यह हो गया हमारी calculation, अब थोड़ा इसको हम लोग हाटा देते हैं यहां से, अब हम इस में से, इसको minus कर लेंगे, 39 mm अपना answer आया है, मतलब 700 में से हम लोग कितना minus कर लेंगे, 700 में से उपर से 50 mm minus, नीचे से 39 mm minus, तो इसको करते हैं, तो कितना answer आता है, यह आता है 611, तो एक तो होगे अपना यह 611, है ना, अगर मैं इसको इस side में से देखूँ तो किस तरीके से, यह 611 होगा और यह भी 611 होगा, है ना, और side में हम लोग को निकालना है, तो इधर से cover minus करके, इधर से cover minus करके हम लोग निकाल लेंगे, ठीक है, और अभी हम लो इसको हम लोग ले लेंगे, 90, इसको हम लोग बेंड को 90 ले ले लेंगे और उसके बाद में, तीन बेंड यहां से deduct कर देंगे, तो उसके अपनी एक cutting length निकल के आ जाएगी, ठीक है, तो इसको हम लोग निकाल लेंगे, भी इसको हम लोग 90 ले लेंगे, माल लिजे अभी कि अब इसका कैसा निकलेगा, यह ring माल लिजे यहां पर नहीं, अधिकतर cases में क्या लगती है, यहां से लगती है, है ना, तो यह यहां से लगते और वापस सरिया इस side में जाना चलू होता है, ठीक है, तो यहां इस corner से लगती है, तो हम लोग यहां से 50 mm मैनस कर देंगे, इध और हम लोग यहां पर बना लेते हैं, तो यह कुछ इस तरीके से, और यह 1100 mm की हाइड की यह से ring बन गई, और इधर में अपना 19 mm की ring बन गई, ठीक है, और 90 मतलब 90 90 180 mm का हम लोगों ने, बेंड यहां पर प्लस कर दिया, और बाकी के हम लोगों ने, बेंड ड़क कर लिए 2 पूडी के साब से, ठीक है, तो अब इसकी cutting length क्या बनती है, वो निकाल लेते हैं, और इसकी cutting length क्या बनती है, वो निकाल लेते हैं, ठीक है, दोनों निकालने के बाद में, अब हमको यह पता चल जाएगा कि last वाली ring की क्या length आ रही है, और इस वाली ring की क्या length आ रही है, है यहाँ पर निकालेंगे कि कितनी रिंग आने वाली है, माल लीजे कि 2 mm, center to center पर हर एक रिंग लगी हुई है, है ना, 2 mm, center to center हर एक ring लगी हुई तो अब उसी साब से कितनी rings आएगी वो हम लोग निकाल लेते हैं है ना तो अब सबसे पहले इसकी cutting length निकाल लेते हैं कि कितनी आएगी तो इसकी cutting length आती है 6.120 ठीक है यह इसकी होगी और इसकी cutting length निकालेंगे तो कितनी आएगी इसकी आती है 5.142 ठीक है यह दोनों आ गई अपने अब हम लोगों क्या करना है number of rings निकालना है कि number of rings के आने वाली है तो number of rings निकालने के लिए हमको क्या पता है कि यहां से 6 meter से यहां पर outer outer length आ रहे है अब यहां से पचासे में मैंनस कर देंगे तो 6 meter में से 50 में मैनस कर दें तो कितना आता है 5950 इसको हम लोग 200 से डिवाइड कर देते हैं तो 29.75 rings आती है मतलब 30 plus 1 एक 31 rings लगेगी यहाँ पर ठीक है तो हमको यह भी पता चल गए आपके 31 rings लगेगी और कौन सी वेरिकास होगी सबसे बड़ी ring होगी उसमें 6 meter 120 की और सबसे जो छोटी ring होगी वो होगी 5 meter 142 mm की है ना यह इसमें सबसे छोटी वाली ring होगी मतलब 5 meter 142 mm यह इतनी इसका वेरियेशन हो जाएगा अब 31 बार में हम लोगों को इसका वेरियेशन के से निकालना है चलिए अब वो हम लोग पूरी प्रोसेस चालू करते है अब थोड़ा space यहाँ पर बना लेते हैं इसको पूरा मैं delete कर देता हूँ आगे चलते हैं तो अब अपने पास में 31 number of rings है और सबसे फर्स्ट वाली की जो cutting length है वो है 6 meter 120 और सबसे छोटी वाली की है 5 meter 142 ठीक है यह इसकी है length अब हम लोगों क्या करना है हम लोग थोड़ा यहाँ पर बनाई लेते हैं कि माली जे कि हम पूरा एक cutting length का सरिया यहाँ पर हम लोगों ने काटा है ना तो हम लोगों को कितना बड़ा काटना पड़ेगा cutting length का सरिया 6 meter 120 mm का ठीक है और सबसे छोटा वाला जो हम लोग सरिया काटेंगे वो कितना काटना है 5 meter 142 mm का तो क्या इन दोनों को इस तरीके से बनाने से काम चल जाएगा नहीं चल सकता ठीक है ना अब उसके लिए हम लोगों को क्या करना है हम लोगों को यह पता करना है कि हर एक सरिया कितने mm कम हो रहा है अगर हम वो पता करना है कि कितने mm कम हो रहा है तो हम लोग easily एक एक सरिया काटके और पूरे 31 सरिया यहाँ पर बना सकते हैं अब जब हम लोग last वाला खतम करेंगे तो यहां से जो चालू करेंगे वो पूरे 30 नंबर होंगे, मतलब आप देख सकते हैं कि मालीजे कि यहां पर अगर हमारे सरी एक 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 करके छोटे होते गए, है ना, तो सबसे जो पहला वाला जो सरी आएगा वो इसके बाद आएगा चोटा वाला, तो हाइट यहां से कम होना स्टाट होगी है ना, तो मालों कि यहां पर 31 है, तो किस तरीके से, यह पहला आएगा, फिर दूसरा, तीसरा, चोथा, पांचवा करके और सबसे लास्ट में, 31 वाला यह आपका आजाएगा, है ना, मतलब 30 नंबर वाला यह जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, कि यह कुछ इस तरीके से हमारा रेंफोर्समेंट वेरी कर रहा है, ठीक है, अब यहां पर इस सरीय को इस काउंट कर लिजिए, क्योंकि यह तो काउंटेबल सरी हैं, है ना, माल लिजिए कि यह सबसे उचा है, तीन मिटर का, और यह सबस पांच हाइट कम करनी पड़ेगी, तब जाके हम लोग पहुचेंगे महाँ पर है, तो यह इसका फंडा यही है, कि हम उसको एसे पांच सेक्षन में डिवाइड कर दें, इस हाइड को, तो हमारी हरें की इक्वल लेंद निकल के आ जाएगी, अब जैसे कि 6 मिटर 120 में से 5 मि इसमें करता हूँ, तो कितना आता है, 978 mm आता है, 978 mm को अगर मैं 30 equal parts में डिवाइड कर दूँ, तो मुझे पता चल जाएगा कि हर एक सरिया कितने mm वेरी होने वाला है, यही मतलब निकल रहा है ना इसका, तो अब इसको इससे डिवाइड कर देंगे, इससे डिवाइड कि जादा है, इसलिए हमको हर एक सरिया छोटा करते चलना पड़ेगा, है ना, इतना mm छोटा करके, 3.5 mm छोटा करके हमको, लास्ट में जब हमको 5.142 mm मिल जाएगी, तो हम लोग वहाँ पर रुख जाएगे, यह सीधा सा फंडा है इसका, अब यहाँ पर चलो, यहाँ पी दे कम हो रहा है, मतलब हर एक सरिया में कितना कम होना चींग है, 200 mm, है ना, तो सबसे पेला आप देखिए, अब यहाँ पर, मैं एक इमेज नहीं लाइन मनने देता हूँ, अब सबसे पेले कितना कम हुआ, 200 mm, फिर कितना हुआ, यह पर 400 आ गया, फिर यहाँ पर 600, यहाँ पर 800, और सबसे लास्ट में 1m, तो बराबर आ गया न, यहां से हम लोगों ने 2mm से चालू किया, सरीया कम करना, और यहां लास्ट में आके 1m पर खतम हो गया, तो यह इस तरीके से हर एक सरीय का हम लोग निकाल सकते हैं कि हर एक सरीय में कितना mm कम होने वाला है रिंग में, ठीक है न यह इसका simple सा एक mathematics है, अगर अच्छा लगाओ वीडियो तो like जरूर कीजिए वीडियो को, और अपने दोस्तों के साथ में भी share करना ना भूलें, और देखते रहिए सिविल ग्यान